जी हाँ दोस्तों, अगर आप Flipkart से कोई भी मोबाइल या इलेक्ट्रॉनिक आइटम बिना credit card के लेना चाहते हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। दोस्तों यहाँ पर आपको हर महीने का 250 से 400 रुपये तक का EMI देना पड़ेगा और यहाँ पर आप ज़्यादा से ज़्यादा 36 महीने तक ही EMI का प्लान सेलेक्ट कर सकते हैं। मतलब कि आपको तीन साल में पूरा पैसा EMI से देना पड़ेगा। और अगर आपके पास किसी भी बैंक का credit card नहीं है तो आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। मैं आपको पूरा लाइव प्रोसेस करके बताने वाला हूं कि आप Flipkart से या अमेजन से EMI पर मोबाइल कैसे ऑर्डर कर सकते हैं, वो भी बिना credit card के। दोस्तों मार्केट में बहुत सारी ऐसी कंपनियां हैं जिसके जरिए आप EMI पर मोबाइल या कोई भी इलेक्ट्रॉनिक आइटम ले सकते हैं। उसके लिए आपके पास सिर्फ आधार कार्ड और पैन कार्ड होना ज़रूरी है। अब दोस्तों कुछ कंपनी ऐसी होती है जो सीधा आपको EMI पर मोबाइल देती है और कुछ कंपनी ऐसी होती है जो आपको EMI पर लोन देती है और उस लोन से आप कुछ भी खरीद सकते हो। लेकिन जिस समय आप फॉर्म सबमिट करोगे तो उस समय आपको बताना पड़ेगा पड़ेगा कि आप लोन किस कारण से ले रहे हो। तो दोस्तों अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक जरूर करें। मैं इस वीडियो पर सिर्फ 200 लाइक का टारगेट रखता हूं। आशा करता हूं कि आप इसे जल्दी पूरा कर लोगे। और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना और साथ में बेल आइकन को जरूर प्रेस करना ताकि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों उसके लिए सबसे पहले आपको यहाँ पर गूगल में आ जाना है और गूगल में आने के बाद आपको एक वेबसाइट सर्च करनी पड़ेगी। मैं आपके लिए एक ऐसी वेबसाइट लेकर आया हूँ जहाँ से आप कोई भी लोन ले सकते हैं, कोई भी पर्सनल अपना मोबाइल खरीद सकते हैं, कोई भी इलेक्ट्रॉनिक आइटम इस वेबसाइट से आप खरीद सकते हैं। तो इस वेबसाइट का नाम आप देख सकते हैं loan markets dot in, dot com नहीं लगाना है आपको, डॉट इन लगाना है। तो ये आपके सामने इस प्रकार की वेबसाइट ओपन होकर आ जाएगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं लोन मार्केट्स वाली वेबसाइट। तो यहाँ पर सबसे पहले इसको ओपन कर लेना है। जैसे ही आप ओपन करोगे तो आपको इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। तो अभी मैं आपको बताता हूँ कि आपको कौन सा मतलब जो यहाँ पर सेलेक्ट करना पड़ेगा ताकि आपको जो है EMI पर आसानी से मोबाइल मिल सके। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं how to apply for personal loan with Mystro app. और फ्रेंड्स मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इसके अंदर आप जो जैसा भी लोन लेना चाहते हैं, चाहे आप बैंक लोन हो, पर्सनल लोन हो, बिजनेस लोन हो या loan par mobile लेना चाहते हैं या कोई भी फ्रिज वगैरह, बाइक वगैरह लेना चाहते हो तो आप आसानी से इस वेबसाइट के ज़रिए ले सकते हैं। तो आप सिंपल से आपको इस इस पोस्ट पर आ जाना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है how to apply for personal loan with Mystro app. तो आपको यहाँ पर Mystro सर्च करना है। अगर आपको ये पोस्ट नहीं मिलती है तो आपको सिंपल सा Mystro ऐप सर्च कर देना है, तो आपको इस प्रकार की जो है वो पोस्ट मिल जाएगी। तो इस पोस्ट को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद इसके अंदर अगर आप इंग्लिश थोड़ा बहुत पढ़ना चाहते हैं तो यहाँ पर इसके पूरी डिटेल यहाँ पर पढ़ सकते हैं कि आपको यहाँ पर जो ये लोन मिल रहा है वो कितने महीने के लिए मिलेगा और कितना आप यहाँ से लोन ले सकते हैं, सारी कुछ डिटेल इसके अंदर आपको दे रखी है। तो यहाँ पर सिंपल सा नीचे आ जाना और नीचे यहाँ पर आप देख सकते हैं तो यहाँ पर कम से कम आपको तीन महीने के लिए लोन मिलेगा और आप अधिक से अधिक जो है छत्तीस महीने तक ही ई EMI प्लान यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करनी पड़ेगी। उस एप्लीकेशन का लिंक यहाँ पर आपको दे रखा है। तो यहाँ पर सिंपल से आपको जो है क्लिक here, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक here पर क्लिक करोगे तो आपके मोबाइल में एक एप्लीकेशन डाउनलोड हो जाएगी। उस एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बाद सिंपल सा इंस्टॉल कर देना है। अब उस एप्लीकेशन के अंदर क्या क्या प्रोसेस करना है तो वो आपको धीरे पूरा यानी कि फॉलो करना पड़ेगा, तभी आपको जो है लोन मिल पाएगा। अन्यथा अगर आप कुछ थोड़ी सी भी मिस्टेक कर दोगे तो आपकी फाइल जो है रिजेक्ट हो जाएगी। तो एप्लीकेशन को सिंपल से आपको इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद कौन सी आगे प्रक्रिया करनी है तो मैं आपको मोबाइल की स्क्रीन पर ले जाकर समझाता हूँ। तो फ्रेंड्स, वीडियो थोड़ा लंबा बनेगा तो पूरा देख लेना ताकि आपको कुछ भी पूछने की ज़रूरत ना पड़े। तो यहाँ पर सिंपल सा इसको इंस्टॉल कर लेना है और यहाँ पर आपको छः बार अलाउ पर क्लिक कर देना है। जैसे आप अलाउ पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको अपने मोबाइल नंबर डालने हैं। मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आपके जो आधार कार्ड से मोबाइल नंबर है वही आपको मोबाइल नंबर डालने हैं। तो मोबाइल नंबर डालने के बाद आपको कुछ देर के लिए थोड़ा सा वेट कर देना। वेट करोगे जैसे ही आपका ये अपने आप वेरीफाई हो जाएगा और यहाँ पर आपके सामने एक ओटीपी आ जाएगा। ओटीपी आने के बाद सिंपल सा आपको यहाँ पर ओटीपी डाल देना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक सौ ये टाइमर शुरू हो गया है। इस टाइमर के अंदर अंदर आपके सामने एक ओटीपी आ जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे पास ओटीपी आ चुका है। तो ओटीपी यहाँ पर डाल देना है। डालने के बाद सिंपल से आपको वेरीफाई ओटीपी पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करोगे तो अगला इंटरफेस इस प्रकार के से आएगा। तो यहाँ पर सिंपल से आपको जो है अपने मेल आईडी से इसमें लॉगिन करना पड़ेगा, नहीं तो आप लॉगिन नहीं कर सकते। तो सिंपल से आपको साइन अप विथ जीमेल आपको इस पर क्लिक कर देना है। अगर आप फेसबुक से करना चाहते हैं तो आप फेसबुक से भी कर सकते हैं और अगर आप पहले से ऑलरेडी करके रखे हैं तो आपको सबसे ऊपर वाला जो है प्रेस कर देना। जैसे आप नीचे साइन अप विथ जीमेल पर क्लिक करोगे तो अब जो भी आपके जीमेल वाले अकाउंट है वो ओपन हो जाएंगे। उसमें से आपको कोई भी अकाउंट जो है सेलेक्ट कर देना है। सेलेक्ट करने के बाद इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आप नीचे देख सकते हैं अबाउट लोन में ईएमआई पेमेंट, केवाईसी और लोन्स, ये आपको तीन जो ऑप्शन नजर आएंगे। तो यहाँ पर तीन ऑप्शन आप देख सकते हैं। तीनों ऑप्शन में सबसे पहले आपको जो है केवाईसी कंप्लीट करनी है। अगर आप यहाँ से केवाईसी कंप्लीट नहीं करना चाहते हैं तो आपको सिंपल सा जो है लोन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लोन पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। तो अब यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको अलग-अलग लोन मिल जाएंगे। पर्सनल लोन मिलेंगे, एजुकेशन लोन मिलेंगे और एक और लोन है जो आप जो है बिजनेस लोन, जो प्रॉपर्टी लोन होता है। अब आपको जो है ईएमआई पर मोबाइल लेना है, उसके लिए आपको पर्सनल लोन सेलेक्ट करना है। जैसे आप पर्सनल लोन सेलेक्ट करोगे तो आपको यहाँ पर दस हज़ार से दो लाख रुपए तक का लोन मिलेगा। यहाँ पर इंस्टेंट अप्रूवल मिलेगा, कोई भी यहाँ पर आपको जो है चार्ज वगैरह आपका कुछ भी नहीं कटेगा। यहाँ पर आपकी जो फीस कटने वाली है वो सिर्फ दो परसेंट ही कटेगी और मैक्सिमम आपको जो यहाँ पर सात परसेंट ही आपके यहाँ पर फीस कटने वाली है।
तो इस प्रकार के फीचर्स आपको देख लेने हैं। देखने के बाद सिंपल से आपको जो है अप्लाई नाउ पर नीचे जो लिखा हुआ है अप्लाई नाउ पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर लिखा हुआ है how it works. ये वर्क्स कैसे करेगा, तो सबसे पहले आपको जो है केवाईसी कंप्लीट करनी है। उसके बाद आपको दो मिनट का जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो आपको अपलोड करना पड़ेगा। उसके बाद अपना जो बैंक जो बैंक अकाउंट है उसका जो है जानकारी आपको यहाँ पर अपलोड करनी पड़ेगी। उसके बाद आपको जो एप्लीकेशन सबमिट कर देनी पड़ेगी। आपकी एप्लीकेशन रिव्यू में चली जाएगी। विद इन चौबीस घंटों के अंदर आपके पास एक एसएमएस आ जाएगा कि आप आपकी एप्लीकेशन जो है अप्रूव्ड हो चुकी है। आपको कितना लोन मिलेगा वो आपको एप्लीकेशन जो अप्रूव्ड होने के बाद ही पता चलेगा। उसके बाद सिंपल से आपको यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पर क्लिक करोगे तो अभी आपके सामने यहाँ पर जो है केवाईसी कंप्लीट करनी है। उसके लिए आपके आधार कार्ड, पैन कार्ड, एक सेल्फी और आपके नीचे यहाँ पर जो सबसे नीचे करंट एड्रेस में उसमें आपको यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी जो लाइट का बिल है वो यहाँ पर आप डाल सकते हो। डालने के बाद सिंपल से आपको यहाँ पर केवाईसी कंप्लीट कर लेनी है। तो मैं यहाँ पर केवाईसी कंप्लीट कर देता हूँ। अभी आप देख सकते हो मेरी केवाईसी कंप्लीट हो चुकी है। केवाईसी कंप्लीट होने के बाद आपको यहाँ पर थोड़ा सा डिटेल भरनी पड़ेगी अपने ऑक्यूपेशन के बारे में, मतलब आप जो है काम वगैरह क्या करते हो। सैलरीड आपको सेलेक्ट करना है। उसके बाद आप जो भी यहाँ पर काम करते हो, जिस प्रकार का काम, अगर आप मैकेनिक हो या कारीगर हो या मजदूर हो तो आपको मैन्युफैक्चरिंग सेलेक्ट कर देना है। सेलेक्ट करने के बाद सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपको थोड़ी सी जानकारी भरनी है। जानकारी क्या भरनी है मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले आपको ऊपर नाम, मिडिल नेम, लास्ट नेम, उसके बाद आपको अपना डेट ऑफ बर्थ डालनी है। उसके बाद आपको जेंडर सेलेक्ट कर देना है। उसके बाद मैरिड हो या सिंगल हो। उसके बाद आपके कितने बच्चे हैं, अगर नहीं है तो आपको नॉन पर सेलेक्ट करना है। नीचे आपको ईमेल आईडी दिख जाएगी, उसके नीचे मोबाइल नंबर और सबसे नीचे आपको यहाँ पर अल्टरनेट मोबाइल नंबर, मतलब आपके भाई के या जो भी अपने पिताजी के आप डालना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर डालने पड़ेंगे। उसके बाद नीचे आपको करंट एड्रेस, उसके बाद पिन कोड, सिटी, स्टेट और उसके बाद सबसे नीचे आपको यहाँ पर आपको देख जाएगा यानी कि आप जो है कितने सालों से अपने मकान में रह रहे हो वो आप यहाँ पर डाल सकते हो। उसके बाद अपना खुद का रूम है या किराए पर रहते हो उसके बारे में डालना है, परमानेंट एड्रेस डालना है, पैन नंबर डालना है और आधार नंबर डालना है। तो ये सारी डिटेल मैं भर देता हूँ। उसके बाद आपको सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। जैसे कि मैंने यहाँ पर सारी डिटेल यहाँ पर पूरी फिल कर दी है। अब मैं यहाँ पर सिंपल सा सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक कर देता हूँ। अब जो आपने ऑक्यूपेशन भरा था उसके बारे में यहाँ पर आपको जानकारी भरनी पड़ेगी, मतलब आप किस कंपनी में काम करते हो। अगर कोई कंपनी नहीं है तो आप जिस कंपनी में काम करते हो उस कंपनी का नाम आपको यहाँ पर डालना है। अगर नई कंपनी में काम करते हैं तो कोई भी कंपनी यहाँ पर आप डाल सकते हो। डालने के बाद जो आपको यहाँ पर कितने टाइम से काम कर रहे हो उसका एक्सपीरियंस आपको यहाँ पर डालना पड़ेगा, यानी कि आप एक साल से, दो साल से, तीन साल से जो भी कर रहे हो आपको वो डालनी पड़ेगी। उसके बाद आपको ग्रेजुएशन डालनी पड़ेगी, मतलब आप कितना पढ़े लिखे हो, आठवीं पास, दसवीं पास या ग्रेजुएशन की, वो आपको डालनी पड़ेगी। उसके बाद आपकी मंथली सैलरी डालनी पड़ेगी। उसके बाद अगर आपने कोई लोन लिया है तो उसकी आप EMI कितनी डाल रहे हो वो आपको यहाँ पर डालनी पड़ेगी। और सबसे नीचे आपको जो है पर्पज़ लोन, आप जो है लोन वो किस लिए ले रहे हो उसकी जानकारी आपको यहाँ पर डालनी पड़ेगी। तो मैं यहाँ सारी जानकारी डाल देता हूँ। डालने के बाद सिंपल से आपको सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर मैंने सारी जानकारी यहाँ पर डाल दी है और जो लोन अमाउंट है यहाँ पर मैंने पचास हज़ार सेलेक्ट कर दिया है।
सेलेक्ट करने के बाद सिंपल सा आपको जो है यहाँ पर सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। तो मैं यहाँ पर सिंपल सा जो है सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक कर देता हूँ। अब जैसे ही आप सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करोगे तो आपकी जो है यहाँ पर सारी डिटेल यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगी। अब यहाँ पर आपको जो अपना बैंक का स्टेटमेंट है वो आप यहाँ पर आपको डालना है। बैंक यहाँ पर स्टेटमेंट आपको तीन डालने पड़ेंगे। तीनों स्टेटमेंट आप अपने बैंक से मंगवा सकते हो या ईमेल से आप मंगवा सकते हो। उसके बाद आपको मंथली जो सैलरी स्लिप होती है, जो आपको कंपनी सैलरी स्लिप देती है, उसकी आपको जो है सैलरी स्लिप यहाँ पर अपलोड करनी पड़ेगी। सिंपल से आपको मोबाइल में फ़ोटो खींच देना है। खींचने के बाद सिंपल से आपको पीडीएफ बना लेना। पीडीएफ बनाओगे सिंपल सा आप यहाँ पर आपको अपलोड कर देना है। तो मेरे पास ये सारे डॉक्यूमेंट है तो मैं यहाँ पर सिंपल सा अपलोड कर देता हूँ। अपलोड करने के बाद सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक कर देते हैं। तो अभी आप यहाँ पर देख सकते हो सारे ग्रीन हो चुके हैं। तो मैंने यहाँ पर सारे जो है डॉक्यूमेंट अपलोड कर दिए हैं। अपलोड करने के बाद सिंपल सा यहाँ पर आपको सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। तो आपकी जो फाइल है वो पूरी तरह से रेडी हो चुकी है। रेडी होने के बाद आपकी जो फाइल वो अपलोड हो जाएगी। अपलोड होने मतलब एक दो मिनट के अंदर आपकी जो फाइल अपलोड हो जाएगी। अपलोड होने के बाद कुछ इस प्रकार की आपकी फाइल बनकर तैयार हो जाएगी। अब यहाँ पर आप देख सकते हो आपकी जो एप्लीकेशन समरी आपके पास आ गई है, अपना नाम वगैरह आपने जो भी डिटेल भरी थी उसका एक फॉर्म बनकर आपके सामने आ गया है। अब नीचे आपको यहाँ पर टिक कर देना है। टिक करने के बाद सिंपल से आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सबमिट करोगे तो विद इन सेवन डे के अंदर आपके पास रिप्लाई आ जाएगा या आपके पास कॉल आ जाएगा कि आपका जो लोन वो कितना आ जाएगा। सबसे पहले आपके पास मैसेज आ जाएगा कि आपको लोन कितना मिलेगा। अब ज़रूर नहीं है कि आपको लोन दो लाख मिले, ज़रूर नहीं है आपको लोन दस हज़ार मिले। जो भी आपका आधार कार्ड और पैन कार्ड से जितना आपका स्कोर होगा उस हिसाब से आपको जो है यहाँ पर लोन मिल जाएगा। तो उस लोन से आप जो है अपना कोई भी मोबाइल सेलेक्ट कर सकते हो और महीने महीने वापस EMI इसमें पे कर सकते हो, EMI के अंदर आकर। अब कैसे लोन में आपको कितना लोन मिलेगा यहाँ पर आपको चेक कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।